मंगल भवन या मंगल हारी ओ माह सहित जी शपत पुरारी पुरत भवन आई गिरी राई सकल सैल सरली ये बुलाई आदर दान बिन या बहु माना सब खर बिदा की नहीं वाना जब ही संभु कैला सही आए सुर्सवने जनी जलोक सिहाए जगत मातो पितो संभु भवाने पेही संकारू ना कहा हो बखाने करही बिदा बिदी मूग बिलासा गलल समीत बसहीं कैलासा हर गिरिजा बिहार नितनयमों एही बिदी भी बूल काल चल गयां तब जन में उशट बदन कु मारा तारक वसूर समर जेंग मारा आगम निगम प्रसेध पुराना शन्मुख जन्मु सकल जग जाना जग जान शन्मुख जन्मु कर्म प्रताप पुरु शारत महा तेही हे तुमैं प्रिश की कुसुत धर चरित संचे पहि कहा यहां मा संभु बिबाहु जे नरनारी कहा ही जे गावही कल्यान ताज बिबाह मंगल सर्बदा सुख पावही मंगल भवन या मंगल हारी ओ महा सहित जी जपत पुरारी चरित सिंभु गिरी जार मना बेद नपावही पारु बरने तुलसी दासु दिवी अतिमति मंध गवाहरु मंगल भवन या मंगल हारी ओ महा सहित जी जपत पुरारी संभु चरित सुनी सरस सुहावा भरहत वाज मुनी अति सुख पावा महुलाल साक था पर बाढ़ी नयननी नीरुरो मावरी थाड़। प्रेम विवस्त मुख आवन मानी दसा देखी हरशे मुर्यानी अहो धन्य कव जन्मूनी सा तुह ही प्रान सम प्यक औरी सा सिवपग कमल जिननी रतिनाही राम ही दे सपने हुन सुहानी बिनुचलबीष्व नाथ पगने हुन राम भगत करल चरई कुन सिवसम को रघुपती प्रत भारी बिनुअगत जी सती है सिनारी पनुकल लगुपती भागती दिखाई ओ सिवसम राम ही प्रेहाई मंगल भवन या मंगल हारी ओ मासहित जीजा पथ पुरारी प्रत मही मैं कही सिवचरिता पूझा मरम तुम्हार सुचि सेवक तुम्हाम के रहित समस विकार मंगल भवन या मंगल हारी ओ मासहित जीजा पथ पुरारी अर्थात परवत राज हिमाचल तुरंत घर आये और उन्होंने सब परवतों और सरूवरों को बुलाया हिमवान ने आदर दान विनाय और बहुत सम्मान पूर्वक सबकी विदाई की जब शिवजी कैलास परवत पर पहुँचे तब देवता अपने अपने लोकों को चले गए तुलसीदास जी कहते हैं कि पारवती जी और शिवजी जगत के माता पिता हैं इसलिए मैं उनके श्रिंगार का वर्णन नहीं करता शिव पारवती विविद प्रकार के भोग विलास करते हुए अपने गणों सहित कैलास पर रहने हुआ जिन्होंने बड़े होने पर युद्ध में तारका सुर को मारा वेद शास्तर पुराणों में स्वामी कार्तिक के जन्म की कथा प्रसिद्ध है और सारा जगत उसे जानता है शडानन यानि स्वामी कार्तिक के जन्म कर्म प्रताप और महान पुरुषार्थ को सारा शेप में ही कहा है शिव परवती की विवाह की स्कथा को जो स्री पुरुष कहेंगे और गाएंगे वे कल्यान के कारियों और विवाह आदी मंगलों में सदा सुख पावेंगे गिरिजापती महादेव जी का चरित्र समुद्र के समान अपार है उसका पार वेद भी नहीं पाते तब अत्यंत मंद बुद्धी और गमार तुलसी दास उसका वर्णन कैसे कर सकता है शिवजी के रसीले और सुहावने चरित्र को सुनकर मुनी भारतवाज जी ने बहुत ही सुख पाया कथा सुनने की उनकी लालसा बहुत बढ़ गई नेत्रों में जल भराया तथा रुमावली खड़ी हो गई वे प्रेम में मुख्द हो गए मुख से बाणी नहीं निकलती उनकी यह दशा देखकर ज्यानी मुनी यागयवल की जी बहुत प्रसन हुए और बोले हे मुनीश आहाहा तुम्हारा जन्म धन्य है तुमको गवरी पती शिवजी प्राणों के समान प्रिय है शिवजी के प्रतिग्या करके श्री रगुनात जी के भक्ति के समान और कौन प्यारा है मैंने पहले ही श्री का चरित्र कहकर तुम्हारा भेट समझ लिया तुम श्री राम चंद्र जी के पवित्र सेवक हो और समस्त दोशों से रहित हो इस एपिसोड में इतना ही आगे की कथा सुनने के लिए कृपया मेरे यूट्यूब चानल से जुड़े रहें धन्यवाद